हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। सभी लोग ध्यान दीजिएगा, 2000 प्रश्नों की ये सीरीज है। बिल्कुल यहाँ पर देखिएगा, बिल्कुल 2000 प्रश्नों की ये सीरीज है और सभी के सभी जो क्वेश्चंस है वो एकदम से सेलेक्टेड क्वेश्चंस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यस, सभी नर्सिंग एग्जाम के लिए बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण है। सभी लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर उन क्वेश्चनों को लिया गया है जो पीछे आपके एग्जाम में आए हुए हैं, बिल्कुल, और बहुत ही महत्वपूर्ण। तो वीडियो में टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है, सभी लोग ध्यान रखिएगा। वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे और यह वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक जरूर करेंगे। साथ ही यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करेंगे और कोशिश करेंगे यदि आपको वाकई एक शानदार तैयारी करनी है, बिल्कुल एग्जाम को बीट करना है, तो प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर आप लोग जरूर करोगे। ध्यान रखिएगा, बिल्कुल प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर जो है आप लोग जरूर करोगे। क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पर आपके सामने, क्लास एकदम से जबरदस्त। मानव मादा में गर्भाशय में पाई जाने वाली सबसे मोटी परत है, मायोमेट्रियम, मायोकार्डियम, पायामीटर या फिर सिरोसा। आखिर क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे। किस प्रकार देखिएगा, क्वेश्चन नंबर वन है तो वन लिख दोगे, उसके बाद ए बी सी डी चारों में से राइट आंसर क्या होगा, तो यहां पर देखिएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। तो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखोगे वन ए। सभी लोग बिल्कुल कमेंट जरूर करेंगे। बिल्कुल देखिएगा, लाइक भले एक बार ना करना है ना, लाइक मेरे लिए है और कमेंट जो है ये आपकी तैयारी के लिए है। यस, आपको सेलेक्ट करना है दोनों में से क्या करना है, है ना। यस, कमेंट जरूर करेंगे और हो सके तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। बिल्कुल आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, एक वयस्क स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन स्रावित होने वाली लार की मात्रा लगभग कितनी होती है? लगभग 500 ml, 1000 ml, 1500 ml या फिर 2000 ml। तो आखिर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन नंबर सी होगा 1500 ml होगा, या हम कह सकते हैं 1.5 लीटर, है ना, डेढ़ लीटर कह लो या फिर 1500 ml कह लो, बिल्कुल राइट आंसर है यहां पर। आगे देख लेंगे इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री स्क्रीन पर आपके सामने। निम्न में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि जीवन रक्षक हार्मोन का स्रावण करती है? पिट्यूटरी ग्रंथि होगा, अग्नाशय ग्रंथि होगा, एड्रिनल ग्रंथि होगा या फिर होगा थायराइड ग्रंथि। बिल्कुल देखिएगा, मुझे बिल्कुल आपके कमेंट का है इंतजार, तो आप सभी लोग जो है इस क्वेश्चन पर अपना आंसर जरूर देंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखेंगे, ऑप्शन नंबर सी होगा, एड्रिनल ग्रंथि जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। फटाफट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न एंजाइमों में से कार्बोहाइड्रेट के पाचन में सहायक एंजाइम है। कार्बोहाइड्रेट के पाचन में बात हो रही है, ध्यान रखिएगा, एड्रेनलिन होगा, पेप्सिन होगा, एमाइलेज होगा या फिर होगा इंसुलिन। जल्दी से बता दीजिए।
तो देखिएगा फोर का जो राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, एमाइलेज जो है यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, फटाफट देख लेते हैं हम लोग question number five. Question number five आपके सामने है, टांगों में पाई जाने वाली पटेला नामक हड्डी को इस नाम से भी जाना जाता है, है ना। पटेला नामक जो हड्डी होती है उसे इस नाम से भी जाना जाता है। क्या बोलते हैं? ब्रेस्ट बोन बोलते हैं, नी कैप बोलते हैं, फीमर बोलते हैं या फिर चीक बोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जल्दी से आप लोग बता देंगे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, नी कैप बोलते हैं। क्या बोलते हैं बोलो? Knee cap. आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सुपाइन, है ना। सुपाइन स्थिति में रोगी, तो जो सुपाइन स्थिति है इसमें जो पेशेंट है, रोगी है, पीठ के बल लेटा रहता है, पेट के बल लेटा रहता है, हाथों के बल लेटा रहता है या फिर बाईं करवट में लेटा रहता है। जल्दी से आप लोग कमेंट कर देंगे बिल्कुल। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर जान लेते हैं हम लोग, ऑप्शन नंबर ए होगा, सुपाइन स्थिति में जो रोगी है ना ये पीठ के बल लेटा रहता है। बिल्कुल सभी लोग ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, यहां पर देखिएगा बिल्कुल अगला क्वेश्चन देखेंगे, सेवन नंबर है, एक हजार लीटर पानी के शुद्धिकरण हेतु लगभग कितने ग्राम ब्लीचिंग पाउडर की आवश्यकता होती है? एक दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच, चार दशमलव पाँच या फिर नौ दशमलव पाँच। आखिर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर है वो क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर बी होगा, दो दशमलव पाँच जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट है, अस्थमा एवं ब्रोंकाइटिस शरीर के किस तंत्र संबंधी बीमारी है? ठीक है, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जो है ना, यह शरीर के किस तंत्र संबंधी बीमारी है? पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र या फिर होगा जनन तंत्र। तो आखिर यहां पर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? क्या होगा इस क्वेश्चन का right answer? Option number B होगा, श्वसन तंत्र जो है बिल्कुल यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर नाइन है, मोतिया बिंदु में आंख का कौन सा भाग प्रभावित होता है? पुतली, लेंस, आइरिस या फिर रेटिना। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का? फटाक से आप लोग बता देंगे। तो देखिएगा यहां पर जो राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, लेंस जो है यहां पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन स्क्रीन पर आपके सामने, शरीर का कौन सा भाग उदरीय एवं वक्षीय गुहा को अलग करता है? ठीक है, प्लिया है, यकृत है, डायफ्राम है या फिर है पसली। क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर आपको बताना है, फटाफट आप लोग कमेंट करेंगे। ऑप्शन सी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, डायफ्राम जो है इस क्वेश्चन का क्या होगा बोलो राइट आंसर। आगे देखिएगा, इसके बाद अलेवन नंबर की बात करेंगे।
दो से तीन वर्ष के बच्चों के पैरों में गड्ढेदार सूजन बताती है। क्या बताती है? यकृत, है ना, यानी कि लीवर संबंधी बीमारी है, वृक्क अर्थात किडनी संबंधी बीमारी है, कुपोषण, है ना, या फिर है चोट। तो जल्दी से बताएंगे, देखिएगा बिल्कुल राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, कुपोषण जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोग बात करेंगे ट्वेल्व की। निम्न में से गलसुआ का लक्षण है। गलसुआ का लक्षण बताइए। बुखार होगा, कान में दर्द होगा, पैरोटिड ग्रंथि में सूजन होगा, या फिर होगा उपरोक्त सभी। तो फटाक से आप लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। देखिएगा गलसुआ अगर होगा तो यस बुखार भी आता है और कान में दर्द भी रहता है, साथ ही जो पैरोटिड ग्रंथि होती है ना, इसमें क्या होती है बोलो, सूजन, है ना, पैरोटिड ग्रंथि में सूजन आ जाती है, जिस कारणवश क्या होता है बोलो, कान में दर्द होता है और इसी वजह से जो है बुखार भी आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का क्या होगा बोलो, राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे इसके बाद थर्टीन नंबर की बात करेंगे हम लोग। थर्टीन नंबर देखिएगा स्क्रीन पर आपके सामने है, देखिए क्या है। निम्न में से क्षय रोग के उपचार हेतु तो कौन सी थेरेपी का उपयोग किया जाता है? क्षय रोग के उपचार हेतु डॉट्स, एमडीटी, एआरटी या फिर ईसीटी, चारों में से राइट आंसर क्या होगा? चारों में से राइट आंसर क्या होगा? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर ए जो है यहां पर राइट हो जाएगा, डॉट्स। क्या होगा बोलो? डॉट्स जो है ये राइट आंसर हो जाएगा, डॉट्स थेरेपी। सभी लोग ध्यान रखिएगा। आगे देखिए एकदम से जबरदस्त क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। निम्न संक्रामक बीमारियों में से किस बीमारी का वाहक इचमाइट होता है? इचमाइट, है ना, कौन सी बीमारी का वाहक होता है? मलेरिया, टाइफाइड बुखार, स्कैबीज या फिर होगा प्लेग। राइट आंसर कोशिश करेंगे, बिल्कुल कोशिश करेंगे, और कोशिश करेंगे तो सफल जरूर होंगे, क्योंकि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो यहां पर देखिएगा ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, स्कैबीज जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद देखिएगा फिफ्टीन नंबर की बात करने वाले हैं हम लोग। निम्न में से मलेरिया की प्रथम अवस्था कौन सी है? गर्म अवस्था, शीत अवस्था, पसीने की अवस्था या फिर उल्टी की अवस्था। तो मलेरिया की जो प्रथम अवस्था है वो कौन सी होती है पता है? बिल्कुल शीत अवस्था। शीत अवस्था जो है ये मलेरिया की प्रथम अवस्था होती है। सभी लोग ध्यान रखिएगा, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। आगे देख लेते हैं हम लोग सोलह नंबर की बात करेंगे, सिक्सटीन नंबर। निम्नलिखित रोगों में किस रोग को हड्डी तोड़ बुखार भी कहते हैं? तो इनमें से वो कौन सा रोग है जिसे हम लोग बोलते हैं हड्डी तोड़ बुखार? कुष्ठ रोग है, टाइफाइड है, डेंगू बुखार है या फिर है क्षय रोग। जल्दी से आंसर कीजिए।
जल्दी से आप लोग बताएंगे तो देखिएगा ऑप्शन नंबर सी, डेंगू जो बुखार होता है ना, इसे जो है हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है। अगला देखेंगे 17 नंबर, बिल्कुल पीपीआई का संबंध है, जो पीपीआई है ना, इसका संबंध किससे है? क्षय रोग के नियंत्रण से है, एड्स के नियंत्रण से है, मलेरिया के नियंत्रण से है, या फिर पोलियो के नियंत्रण से। तो ध्यान दीजिएगा पीपीआई का जो संबंध है ना वो पोलियो के नियंत्रण से है। Option D is the right answer. आगे बढ़ेंगे फटाक से, देखिएगा सभी लोग आंसर जरूर कीजिएगा, साथ ही वीडियो के लास्ट में बताइएगा 20 में से कितने राइट है ना, 20 में से कितने राइट। तो देखिए क्या है, हैजा का उद्भवन काल होता है कुछ घंटों से लेकर 2-3 दिन तक, 12 से 25 दिन, 7 महीने या फिर 9 महीने। तो हैजा का जो उद्भवन काल है ना वो कुछ घंटों से लेकर 2-3 दिनों तक होता है। सभी लोग ध्यान रखिएगा। बिल्कुल आगे देख लेंगे हम लोग 19 नंबर की बात करेंगे। बहुत अच्छा है क्वेश्चन। एच टी एन का पूरा नाम क्या है? तीव्र श्वसनी संक्रमण है, मूत्रमार्गी संक्रमण है, उच्च रक्तदाब है, या फिर है इनमें से कोई नहीं। तो एच टी एन का पूरा नाम हम लोग जान लेते हैं, ऑप्शन नंबर सी होगा, उच्च रक्तदाब होगा, हाइपरटेंशन होगा। सभी लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, देखिएगा बिल्कुल 20 नंबर है, 20 क्वेश्चन यहाँ पर वीडियो में है, सभी के सभी बिल्कुल एकदम से सेलेक्टेड क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नर्सिंग के सभी एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण। हेमेचुरिया से आप क्या समझते हैं? ठीक है, हेमेचुरिया से आप क्या समझते हैं बताएंगे। मूत्र का सामान्य से कम मात्रा में उत्सर्जित होना, मूत्र का सामान्य से अधिक मात्रा में उत्सर्जित होना, या फिर मूत्र के साथ ब्लड का आना, या फिर मूत्र के साथ प्रोटीन का आना। जल्दी से आप लोग कमेंट कर देंगे और साथ ही जान लेंगे यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। मूत्र के साथ ब्लड का आना अर्थात रक्त का आना, इसे ही हम लोग बोलते हैं क्या, हेमेचुरिया बोलते हैं। 20 क्वेश्चंस जो है आपके कंप्लीट हुए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेंगे, साथ ही यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेंगे और हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करेंगे। ध्यान रखिएगा नर्सिंग का प्रत्येक है ना, प्रत्येक वीडियो जो है यहाँ पर आपको मिलेगा और बिल्कुल आपके हर एग्जाम की अच्छे से तैयारी कराई जाएगी, बिल्कुल वो भी फ्री, कोई भी पैसा आपको पेड नहीं करना है, केवल आपको वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करना है और शेयर तभी करिएगा जब आपको वीडियो अच्छा लगे, है ना। बिल्कुल वीडियो अच्छा लगे, अगर लाइक कर पाए आप, है ना, वीडियो को एक लाइक कर पाए तो एक शेयर भी जरूर करेंगे कोशिश। Okay, thank you everyone.